जड़ते हुए वाल दुबारा से उगाना है बालों को लंबे काले घने वनाना है तो सिर्फो सिर्फ आपको एक चीजी आज से लगानी शुरू करते नहीं है और मैं आपसे कहता हूँ पहले दिन से ही आप इसका रसिल्ट देख लें सो साल तक आपके वाल नहीं जड़ेंगे वालों में चमक रहेगी लंबे काले घने हमेशा वने रहेंगे मेरे इस बात को ध्यान से सुनना जो आपके सर के बाल उड़ चुके हैं सर की इसकिन बिल्कुल चिकनी हो गई है बालों के छेद वंद हो गई है तो उस जगह पर आपके बाल कभी नहीं आएंगे फाल तो टा जड़ते हैं वालों की ग्रोथ रुख गई है तो इस चीज से वालों में लगाने से पहले दिन से ही आप इसका रजिल्ट देख लें पहले दिन से ही अपना असर देखाना शुरू कर देती है यह चीज तो फिर जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो और चैनल पर यदि आप नए हैं सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना सार सतर साल नहीं 400-500 साल पुराना मैं आपको एक राज बताने वाला हूं जो पहले पुरोस और महीला है उस चीज को अपने वालों में लगाती थी जिससे उनके बालों की ग्रोथ हमेशा होती रहती थी वाल काले लंबे घने वने रहते थे ना तो बाल जड़ते थे और ना ही वाल टूपते थे उस चीज के वारे में तो मैं अव्याल आपको बताऊंगा ही लेकिन उसके बाद मैं आपको एक और ऐसी चीज बताऊंगा जिससे आपके बालों की ग्रोथ 10 गुनात यही नहीं आपकी फेस की स्कीन के लिए भी बहुत ही जादा लाबदायक होता है देसी गी में वह सारे पोसकत्तव होते हैं जो आपके बालों की ग्रोथ करने में बाल यदि तूटते हैं जड़ते हैं बालों को दुबारा उगाने में देसी की सबसे असरदार ऐसी नेशरल चीज़ है जो आपको फैले दिन से ही असर दिखाना सुरू कर देती है दिन में एक बार दो बार जब भी आपको टाइम मिले थोड़ासा देशी घी लेना वालों की जड़ों में लगाना वालों की पूरी लेंथ में लगाना सब जगए वालों में लगाके हल्किसी मसास करते ह आपको अपने बालों में लगा लेना चाहिए और यदि आप रात में लगाते हैं तो गी को थोड़ा सा गुनगोना कर लेना है फिर आपको अपने बालों में लगा के मसाज करनी चाहिए और यदि आप इस दूसरी चीज़ को आप अपने बालों में लगाते हैं तो बालों की ग्रोथ बहुत तेजी से होकी और सेंपू के एक घंटे पहले या फिर 30 मिनिट पहले आपको इस चीज़ को अपने वालों में लगाना है आपको घी लेना है जितना आपने घी लिया है उससे डबल मातरा में आपको एलोवेरा जेल उसमें मिक्स करनी है यदि आपके घर में गमला है एलोवेरा जेल का तो उसकी ताचा एलोवेरा जेल निकालने तो वो सबसे बैस्ट रहेगी डबल मातरा में आपको लेना है पूरे वालो में अच्छी तरह से इसको लगा के रखिए और फिर जितना आपके पास टाइम है आदा घंटा या ये घंटा आप अपने बालों में इसको लगा के रखें फिर उसके बाद आपको सैंपू कर लेना चाहिए सबता में दो तिन बार ऐसा आप सरूर करें आप देखना आपके बालों की क्रोथ बहुत तेजी से होगी और जड़ते हैं तूटते हैं ये सारी समस्याएं आपकी खत्म होनी सुरू हो जाएंगी